तो Samsung की सबसे famous series है S series और यह मेरे हाथ में S23 Ultra लेकिन अब इसका बड़ा भाई S24 Ultra भी आने वाला है 17th January को इसका launch बताया जा रहा है और भाई क्या क्या देखने के लिए मिलेगा उसके आज किस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे यहाँ पर hands-on photo भी आ चुक है इसकी निकल के start करते हैं without wasting any time मेरा नाम है प्यूश और अगर आपको वीडियो ची लगे इंफोर्मेटिव लगे चैनल सब्सक्राइब कर देना वीडियो को लाइक कर देना और शेर करना अपने उस दोस्त के साथ जो कि S24 Ultra बाई करने की सोच रह जाता है कि यह काफी time से same design को भाई repeat करे जा रहे हैं और last time Samsung को भी थोड़ा सा किया गया था क्योंकि S22, S23, S21 के अंदर हमने almost similar ही design देखा है लेकिन हाँ इस बार मेरे को लगता है जादे criticize होगा क्योंकि S24 series का पूरे design same होने वाला है यहाँ पर S24 Ultra में हलका सा चेंज है वो Titanium frame के काफी सारे फायदे हैं जैसे कि phone हलका होता है heat dissipation काफी तेजी से होती है मतलब अगर phone heat भी होगा frame से काफी जल्दी ठंडा हो जाता है और इस पर matte finish होती है इस पर scratches नहीं लगती Apple का phone मैंने काफी time without cover चलाया है यहाँ तक कि इसका drop test भी करा था महाँ पर हमने देखा थ यहाँ तक कि गिरने के बाद भी dent नहीं था तो strong भी काफी जाद होता है titanium frame तो Samsung भी इस बाइ titanium frame डालने वाला है बाकी Samsung में जैसी की curve panel काफी time से खतम होता हुआ आ रहा है S23 Ultra के अंदर हमने देखा है कि curve काफी कम बचा है तो S24 में इस वाली leak से पता लगता है कि curve बचा ही न अपने S-Series के अंदर से curve हटा रहा है पर एक चीज़ा जो Ice Universe ने बिल्कुल confirm कर दिया वह बैजल और चिन इस बार भाई मोटे होने वाले है यहाँ पर जो display की curve है वह बिल्कुल खतम कर दी जाएगी जिसकी वैसे यहाँ पर उसे cover-up करने के लिए थोड़े से मोटे बैजल चिंते तो अगर ऐसे नहीं मिलते हैं तो ठीक है थोड़े मोटे बैजल चीन हम जहलेंगे लिए इतने नहीं जहलने वाले तो आई होब कि Samsung जादा मोटे बैजल चीन एड़ ना करें बाग यहाँ पर डिस्प्ले में जो एक इंप्रूव्मेंट करेंगे इसके लावा वह 144 ह का रिफ्रेश रेट इस बार 120 हट नहीं मिलेगा तो 2024 के अंदर हाई रिफ्रेश रेट भी भाई काफी इंप्रूव होने वाला है अभी फ्लैक्शिप के अंदर Samsung पहली बार इतना हाई रिफ्रेश रेट एड़ करेगा और यहाँ पर वनिवाई की एनिमेशन है उसके साथ म करें जो कि Apple के अंदर काफी अची थी वह थी पीक ब्राइटनस अपल के अंदर 2000 निट्स की थी Samsung इसमें काफी पीछे था साथे 1700 निट्स की पीक ब्राइटनस मिलती थी और यहाँ पर अभी Samsung ने कहाँ कि हम 25 निट्स की पीक ब्राइटनस देने वाले हैं अपने अच24 बागी इसके अंदर 144Hz का refresh rate होगा तो definitely एक अच्छा प्रोसेसर चाहिए फोन के अंदर उसे जहलने के लिए तो यहाँ पर Samsung दो प्रोसेसर दे सकता है अब काफी सारे रूमर्स ही आ रहे हैं कि फिर से इस बार भाई Exynos की वापसी होने वाली है और Samsung इस बार काफी बड़ा चेंज करने वाला है अपने AI के अंदर काफी सारे AI के extra feature एड़ करे जाएंगे और Samsung के इतिहास के अंदर सबसे बड़ा AI में चेंज H24 सीरीज के अंदर ही होने वाला है पर यहाँ पर देखने वाली बात यह कि अगर Exynos का प्रोसेसर आता है तो आपको AI capabilities कम मिलेंगी और यह अलग मिली है वहीं पर अगर यह Snapdragon का प्रोसेसर डालते है 8 Gen 3 तो हाँ पर आपको दोनों चीज़े balance मिलेंगी और extra AI features भी मिलेंगे तो I hope कि India के अंदर यह Exynos variant ना लाएं और इंडिया के अंदर भाई कोशिश करें कि Snapdragon वेरेंटी दें क्योंकि इससे पहले जो S-series बदनाम थी वह Exynos processor के लिए ही थी काफी अची चीज़े मिलती थी लेकिन फोन हीट होता था बैटरी बैकप कम मिलता था इस वेसे लोग उसे बाई करना पसंद नहीं करते थे लेकिन Samsung का time by Snapdragon की वज़े से बदला इंडिया के अंदे जितना मुझे लगता और इसी वेसे हम लोग में तगडी गेमिंग मिली है तो अब अगर 8 Gen 3 आता है तो और भी तगडी गेमिंग मिलेगी और हम रे ट्रेसिंग को भी एक्सपिरेंस कर पाएंगे अक्च्वल में बागी बाई कैमरा में ज़्यादा बड़ी इंप्रूमेंट नहीं होगी आपको ओल्मोस सेम कैमरा सेंसर देखने के लिए मिलने वाले हैं फ्रेंट बैक दोनों में हैं यहाँ पर भी 100X जूम मिलेगा बट यहाँ पर सेम कैमरा सेटप होने के बाद भी जो ISP है प्रोसेसर क इसनी और इंप्रूमेंट करते हैं मेरे को एक दूजिगे लगता है जहाँ पर इसको इंप्रूमेंट की जरूरत है जैसे कि डारेक्सन लाइट में फेस को काफी येलो कर देता है बैक लाइट में ज्याद अच्छे से एजड़ेक नहीं कर पाता जो कि आज के फोन कर पाते बागी बाई काफी सारी चीजे चेंज होने वाले इस बार फोन के अंदर तो मेरे लगता है प्राइज भी टगड़ा होगा आप बताइए आपको के लगता है इसका प्राइज होगा बाकी इहां पर अगर आप S23 अल्ट्रा बाई करने की सोच रहे हो 90-80,000 का मिल रहा है तो